नमस्कार दोस्तों मैं संजर कुमार आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों हमेशा की तरह आज हम फिर से एक फ्रूट के बेनिफिट के बारे में बात करेंगे जैसा कि हर वीडियो में हम 5 most important benefit के बारे में बात करते हैं ठीक उसी तरह हम आज पपीते के 5 most important benefit के बारे में बात करेंगे दोस्तों यूँ start करने से पहले मैं आपसे request करूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए आया हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए क्योंकि ऐसे बहुत सारे fruit के benefits और बहुत सारे Ayurvedic उप्चार मैं इस चैनल पर देते रहता हूँ दोस्तों बिना देरी किये benefit के बारे में बात करते हैं तो जो first benefit है दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि पपीते में vitamin C और antioxidant बहुत ही भरपूर मातरा में पाया जाता है आती साथ इसमें fiber भी पाया जाता है जिसके वज़ा से cholesterol लेवर को निहंत्रेट करने में हमें मदद मिलती है दूसरे benefit के बारे में बात करें दोस्तों तो मैं आपको बता दूँ कि immune system को strong करने के लिए एक ingredient होता है जिसका नाम है vitamin C जो कि पपीते में बहुत ही भरपूर मातरा में पाया जाती है vitamin C तो अगर आप अपना immune system मजबू आखो की रोसनी कम होने लगती है जो कि पपीते में भरपूर मातरा में vitamin A पाया जाता है तो अगर आप पपीते का सेवन करते हैं तो आपकी रोसनी बहुत ही तेज हो जाएगी दोस्तों चोथे benefit के बारे में बात करें तो मैं आपको बता दू कि पपीते में बिभिन प्रका प्रेटलेट की कमी हो जाती है उसको कच्चे पपीते का सेवन कराने से उसका प्रेटलेट बढ़ जाता है और जल्दी जल्द उससे बुखार जैसे और डेंगो जैसे बीमारियों से चुटकारा मिल जाता है तो दोस्तों आज के जानकारी कैसी लगी दोस्तों अगर जानका झाल जड़ास्ट